प्रिय विद्यार्थियों, हम पढ़ रहे हैं अंग्रेजी कालीन भू राजस्व पद्धतियाँ, जिनमें तीन भू राजस्व पद्धतियाँ प्रमुख हैं। एक तो है स्थायी जमींदारी व्यवस्था, दूसरा है महालवाड़ी भू राजस्व व्यवस्था और तीसरा है रैतवाड़ी पद्धति। जिसमें पहले हम पढ़ रहे हैं स्थायी जमींदारी व्यवस्था। तो कुछ विशेषताएँ कहो या कुछ इनकी अन्य विशेष बातें, वो है इस प्रकार है। स्थायी जमींदारी पद्धति बंगाल, बिहार, उड़ीसा तथा उत्तर प्रदेश के बनारस खंड खंड और उत्तरी कर्नाटक में अपनाई गई। लगभग समस्त अंग्रेजी भारत की 19 प्रतिशत भूमि इसके अधीन की गई। यानी पहली है कि स्थायी जमींदारी या स्थायी बंदोबस्त व्यवस्था किन क्षेत्रों में लागू की गई, तो वो है बंगाल, बिहार, उड़ीसा, उत्तर प्रदेश का बनारस खंड, उत्तरी कर्नाटक में। और इसके अंतर्गत जो अंग्रेजी भारत की जो भूमि थी उसकी 19 प्रतिशत भूमि को लाया गया। इस पद्धति को जागीरदारी, मालगुजारी, इजारेदारी इत्यादि विभिन्न नामों से स्मरण किया जाता है, या इसको स्थायी बंदोबस्त भी कह सकते हैं। इसमें क्या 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 किया गया है, इसमें राज्य की मांग यानी ब्रिटिश राज्य की जो मांग है कि जमींदारों से सदैव के लिए निश्चित कर दी गई। अन्य पद्धतियों में 10 से 40 वर्ष के पश्चात भूमि कर में परिवर्तन किए जाते थे, लेकिन इसमें ऐसा नहीं था। यानी सदैव के लिए निश्चित कर दी गई कि राज्य की मांग, जमींदार कौन सा जमींदार किस आ, कितना पैसा राज्य की खजाने में जमा कराएगा भूमि कर के रूप में, ये निश्चित कर दिया गया। फिर आगे हैं, स्थायी बंदोबस्त में जमींदार को भूमि का स्वामी माना गया। उसे भूमि को बेचने या रहन रखने यानी गिरवी रखने रखने देने की अनुमति थी। राज्य जमींदार को भूमि कर देने की अवस्था में उसकी भूमि जब्त कर लेता था, यानी जो जमींदार भूमि कर न देता उनकी भूमि को जब्त कर सकता था। इसके अलावा भूमि कर की मांग बहुत ऊंची निश्चित की गई, यानी बहुत ऊंची कितनी, बंगाल में ये कुल आय का 89 प्रतिशत यानी उन्नबे परसेंट तथा शेष 11 प्रतिशत जमींदार का भाग निश्चित किया गया। यानी बंगाल में बंगाल की कुल आय का आठ बटा नौ भाग और वो तो राज्य की आय निश्चित की गई या राज्य का कर निश्चित किया गया, और एक बटा नौ शेष जो है ग्यारह परसेंट वह जमींदार की आय निश्चित की गई। जमींदारी व्यवस्था गवर्नर जनरल लॉर्ड कॉर्नवालिस के समय शुरू की गई थी और इसके हेतु सहयोग दिया था जॉन शोर ने।
जॉन शोर जो उस समय ब्रिटिश अधिकारी था और स्थायी बंदोबस्त को सुचारू रूप से संचालित करने का उत्तरदायित्व भी इनके पास था। वो कहते हैं कि सत्रह सौ पैंसठ और छियासठ में जब कंपनी के दीवानी के प्रथम वर्ष में कंपनी का वास्तविक संग्रहण एक लाख सत्तर हज़ार पाउंड बताया, यानी सत्रह सौ पैंसठ और छियासठ में कंपनी के दीवानी का जो प्रथम वर्ष था, उसमें कंपनी की आय कर के रूप में एक लाख सत्तर हज़ार पाउंड थी, जो ये मात्रा सत्रह सौ नब्बे और सत्रह सौ तिरानवे में बढ़कर एक सौ छब्बीस लाख पाउंड हो गई। चौदह लाख सत्तर हज़ार पाउंड से कितने हो गई? एक सौ छब्बीस लाख पाउंड। यद्यपि कंपनी की मांग सदैव के लिए निश्चित थी, लेकिन कालांतर में जमींदार कृषकों से अधिक भूमि कर लेने लगा था और बहुधा कृषकों को बेदखल कर दिया जाता था। यद्यपि लग, कहने में तो ये था कि जमींदार निश्चित रूप से कंपनी के कोष में इतना धन जमा कराएगा, लेकिन समय के साथ क्या हुआ कि जमींदार कृषकों से अधिक भूमि कर लेने लगा और कंपनी के खजाने में बहुत कम राशि जमा कराने लगा और कभी-कभी तो कृषकों को भूमि से बेदखल भी कर दिया जाता था। अठारह सौ उनसाठ, अठारह सौ अड़सठ, अठारह सौ पैंसठ में सॉरी अठारह सौ पिचासी में पारित किए गए बंगाल रेंट एक्ट के द्वारा कृषकों को लाभ अवश्य हुए, किंतु कुछ इतिहासकारों के अनुसार यह कृषकों को केवल शांत रखने के लिए थे। यानी ब्रिटिश सरकार ने देखा कि जमींदार कृषकों से अधिक कर ले रहे हैं और उनको बेदखल कर रहे हैं भूमि से, भूमि के स्वामित्व से, तो ब्रिटिश सरकार ने अठारह सौ उनसाठ में, अठारह सौ अड़सठ में और अठारह सौ पिचासी में क्या किए, बंगाल रेंट एक्ट पारित किए ताकि कृषकों का भूमि से बेदखल होने को रोका जा सके। लेकिन कुछ इतिहासकार कहते हैं कि यह केवल कृषकों को शांत रखने के लिए था, क्योंकि कृषक ऐसा कोई विद्रोह नहीं कर दे। तो स्थायी जमींदारी व्यवस्था में क्या देखा हमने? पहले देखा था कि ये कौन से क्षेत्र में लागू की गई, तो बंगाल, बिहार, उड़ीसा, उत्तर प्रदेश का बनारस खंड और उत्तरी कर्नाटक। कितने परसेंट भूमि थी इसमें अंग्रेजी राज्य की? उन्नीस प्रतिशत भूमि थी, भूमि थी। इसके अलावा इसको अन्य नामों से भी जाना जाता है, जागीरदारी, मालगुजारी, इजारीदारी। इसमें राज्य की मांग सदैव के लिए निश्चित कर दी गई। इसके अलावा स्थायी बंदोबस्त में भूमि का मालिक स्वामी किसे माना गया? जमींदार को मानी। वो भूमि को बेच सकता था, रह सकता था और गिरवी रख सकता था। इसके अलावा अगर ऐसा नहीं होता तो उसकी भूमि जब्त कर ली जाती। भूमि कर की मांग बहुत ऊंची निश्चित की गई। ये बंगाल की कुल आय या कुल बाटक का 89 परसेंट था और शेष 11 परसेंट जमींदार का था। कौन किस वायसराय के समय शुरू की गई? सॉरी, गवर्नर जनरल के समय, तो वो थे लॉर्ड कॉर्नवालिस द्वारा अठारह सौ तिरानवे में।
सॉरी, सत्रह सौ तिरानवे में ये व्यवस्था शुरू की गई थी। इसके अलावा <clears throat> इसकी मांग बहुत अधिक ऊँची थी और कृषकों को बेदखल किया दिया जाता था भूमि से, इसलिए बंगाल में अठारह सौ उनसाठ, अठारह सौ अड़सठ, अठारह सौ पिचासी में बंगाल रेंट एक्ट द्वारा कृषकों को बेदखल न करने के खिलाफ कुछ नियम कानून बनाए गए थे। तो इस तरह से हमने दूसरे वीडियो लेक्चर में स्थायी जमींदारी व्यवस्था या स्थायी बंदोबस्त व्यवस्था को जानने का प्रयास किया। धन्यवाद।